नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका टेक्निकल गुरूरियर इस यूटूब चैनल में आज हम आपके लिए लेकर आए है यूटूब की एक नई सेटिंग की जिसकी जरुरत आपको हो सकती है तो ये नई सेटिंग आपको वाट्सअप की नए अपडेट में देखने को मिले अगर आप data user है तो आप वह हैं कर सकते हैं जैसे कि यहां पर अभी मत्मश्सप आपको यहां पर दिकh Jagへ और में यह मेरा एक फ्रेंड है है जिसका यह मेंसज आये है तो यह setting क्या setting है जैसे कि इसने मुझे यहाँ पर photo बेज़े है जो की educational aid है तो यह मुझे अगर इसो यहाँ पर यह जो setting आपको दिख रही है यह जो photo आपको दिख रही है वो photo मुझे gallery में नहीं दिखानी है मुझे gallery को अगर open करता है तो उसे वह gallery में वो photo और जो किसी भी मेरे दोस्त ने भेज़े हुई एक वीडियो है या फिर या कोई file है तो मुझे वो दिखानी नहीं है तो क्या setting करनी है तो पहले आप यहाँ पर setting में जाएंगे तो आपको यह नया वाला option आने आएगा और आप आपको यहाँ पर वो दिखेगा media visibility इसको आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बोलेगा do you want to show newly downloaded media from this chat in your phone's gallery आपको यह करना है तो yes कर सकते है अगर आपने yes किया है तो इस contact से जो कोई media आएगा वो आपको आपकी गलते में दिखेगा अगर आपने इसको no कर दिया और okay कर दिय तो यहाँ पर जो यह contact जो media भेजेगा और जो दोस्त आपको यह media भेजेगा उसका media gallery में नहीं दिखेगा तो इससे यह फाइदा है कि आपको अगर किसी का photo या कुछ दिखाने का नहीं है gallery में तो आप उसको छुपा सकते हैं और यह सुईधा केवल WhatsApp की नए beta users के लिए है अब बहुत जन बोलेंगे कि beta user का program full हो गया है मिल नहीं रहा है तो उसके लिए हम आपको एक ट्रिक बताते हैं जिससे हो सकता है chrome में आप यहाँ पर डालिए WhatsApp बीटा यूजर गोगल प्ले इसको आप अगर क्लिक करेंगे तो पहली जो वेबसाइट आएगी इसको आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको यहां दिखेगा आपको यहां पर आपको एक अलग मेसेज आएगा जिससे आप क्लिक करकर एक बेटा यूजर बन सकते है तो तो बनिए बेटा यूजर और आपको यह सेटिंग यूज़ करके मेडिया के बारे में आपको गैलरी में जो सुविदा मिलने वाल है उसका लाब उठाईए तो आ ऐसे वीडियो डेली मिलने के लिए इस चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए